सबसे पहले समझते हैं हमारे आज के editorial का मुद्दा क्या है। तो हुआ क्या कि यूनाइटेड नेशंस की बैठक हुई, यूनाइटेड नेशंस की मीटिंग हुई। उस मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान द्वारा भाषण दिए गए। उन्हीं दोनों भाषण की चर्चा हम इस editorial में करने वाले हैं। टू speeches, तो जो दो स्पीच दी गई, एक दी गई प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा और एक दी गई पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान द्वारा। उन दो speeches की बातें हम इस editorial में करेंगे। इंडिया मस्ट बी, देखो मस्ट का मतलब चाहिए है ना, जरूर चाहिए, बी मतलब होना। India must be mindful, mindful का मतलब होता है विवेकपूर्ण, होशपूर्ण, आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए। इंडिया मस्ट बी माइंडफुल का मतलब हुआ कि भारत को इस बात का ध्यान रखना चाहिए, भारत को होशपूर्ण होना चाहिए। किस संबंध में? Of the Pakistan strategy, Pakistan की नीति के संबंध में, पाकिस्तान की रणनीति के संबंध में। ऑफ रेजिंग, रेज का मतलब क्या होता है? उठाना, जैसे संसद में प्रश्न उठाना है ना, तो उसके लिए raise. Of raising bilateral issues, bilateral का मतलब हो गया द्विपक्षीय, इश्यूज का मतलब हो गया मुद्दे, ग्लोबल मतलब वैश्विक और फोरा का मतलब हो गया मंच। कि भाई पाकिस्तान जो है लगातार वैश्विक जो मंच है ना, वहाँ पर क्या करता रहता है कि द्विपक्षीय मुद्दों को उठाता रहता है। तो ये जो पाकिस्तान की नीति है, इस नीति से भारत को सावधान रहने की ज़रूरत है। तो एक बार फिर देखें इसे, India must be mindful of the Pakistan strategy, कि भारत को होशपूर्ण होना चाहिए पाकिस्तान की रणनीति से। क्या रणनीति है पाकिस्तान की? Of raising bilateral issues, Pakistan की रणनीति है द्विपक्षीय मुद्दों को वैश्विक मंच पर उठाने की। आगे देखते हैं, the speeches at the UN General Assembly, कि भाई ये जो यूनाइटेड नेशंस है इसकी जनरल असेंबली है ना, इसकी जनरल मीटिंग हुई। असेंबली मतलब इकट्ठा होना लोगों का है ना, एक सामान्य मीटिंग हुई इसकी, तो वहाँ पर जो है भाषण दिए गए। तो भाषण किस किस के द्वारा दिए गए? By Pakistan prime minister Imran Khan, Pakistan के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के द्वारा। And a day later, later का मतलब है बाद में, तो पहले तो दिया भाषण, पहले भाषण दिया गया पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के द्वारा, उसके एक दिन बाद एंड अ डे लेटर, एक दिन बाद भाषण दिया गया by prime minister Narendra Modi, भाषण दिए गए, ठीक है। तो ये जो speeches थी, अब ये जो वर आ रहा है ना यहाँ पे, ध्यान देना आपका, ये वर आ रहा है यहाँ पे speeches के लिए। देखो इस वाक्य को देख, देखना आप ध्यान से कि ये जो कॉमा आया ना, ये कॉमा से और यहाँ कॉमा तक, ये क्या है कि एक एडिशनल जानकारी आ गई हमारे पास, ये है ना, ये हमारे पास एक एडिशनल जानकारी आ गई। अब वाक्य जो है ना हमारा, ये यहाँ से चल रहा है, the speeches at the UN General Assembly were a study in contrast. तो ये जो भाषण दिए गए, ये एक तरह का अध्ययन थे ये भाषण है ना, कि आप इनकी स्टडी कर सकते हो। इन कॉन्ट्रास्ट, कॉन्ट्रास्ट का मतलब होता है एक तरीके से जब दो बातें विरोधाभासी होती हैं उनको कहा जाता है इन, इन कॉन्ट्रास्ट, है ना, कि भाई ये जो दो बातें हैं, या फिर आप कह सकते हो कि ये जो दो स्पीच दी गई हैं, इन दो स्पीच में काफ़ी विरोध नज़र आता है, काफ़ी विरोधाभास नज़र आता है, तो इस विरोधाभास की स्टडी की जा सकती है। आगे देखते हैं, Mister Modi focused on India's own role on the world stage. अब देखो जो मिस्टर मोदी ने भाषण दिया उसमें मिस्टर मोदी ने फोकस किया, ध्यान रखना फोकस के साथ में हम ऑन प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं। ये छोटी-छोटी चीज़ें जो है ना क्लोज टेस्ट में बहुत काम आती है। तो mister Modi focused on India's own role, कि भाई मिस्टर मोदी ने इंडिया के स्वयं के रोल का, है ना, ऑन का मतलब है आपका खुद का, स्वयं का, कि भाई भारत का जो है वैश्विक मंच पर क्या रोल रहा है, है ना, उस रोल पर जो है भारत ने फोकस किया। And the need to reform the UN, और भारत ने किस चीज़ पर फोकस किया, नीड, कि भाई भारत ने फोकस किया कि भाई ज़रूरत है, किस चीज़ की ज़रूरत है, टू रिफॉर्म द यूएन, कि यूनाइटेड नेशंस में सुधार की ज़रूरत है। रिफॉर्म का मतलब होता है सुधार, तो भारत ने इस चीज़ पर फोकस किया। एंड और किस चीज़ पर फोकस किया भारत ने, and expand the security council, और भारत ने, भारत का फोकस रहा कि भाई एक्सपेंड, विस्तार किया जाना चाहिए। किस चीज़ का विस्तार किया जाना चाहिए, द सिक्योरिटी काउंसिल, है ना, सुरक्षा परिषद। भारत का फोकस रहा कि भाई सुरक्षा परिषद का विस्तार किया जाना चाहिए, देने के लिए, टू गिव, क्या देने के लिए, इंडिया मोर रिप्रेजेंटेशन, भारत को और अधिक प्रतिनिधित्व देने के लिए सुरक्षा परिषद का विस्तार किया जाना चाहिए, यूनाइटेड नेशंस में सुधार किए जाने चाहिए। इसके अलावा भारत ने भाई भारत का वर्ल्ड स्टेज पर क्या रोल रहा है, क्या कंट्रीब्यूशन भारत का रहा है, इन सब चीज़ों पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की स्पीच ने फोकस किया। आगे देखते हैं, Mister Khan focused less time on Pakistan. अब जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की अगर हम बात करें तो उन्होंने किस चीज़ पर फोकस किया है ना, इस, इन्होंने किस चीज़ पर ध्यान केंद्रित किया, लेस टाइम ऑन पाकिस्तान, इन्होंने पाकिस्तान की बातें कम की है ना, less time on Pakistan, mister Khan focused less time on Pakistan. इसके अलावा लॉन्चिंग, लॉन्चिंग यानी शुरुआत करते हुए, launching a, launching a broadside against India, है ना। ब्रॉड साइड का मतलब क्या है, एक तरीके का, एक तरीके की विस्तृत अप्रोच है ना भाई, ब्रॉड साइड का मतलब है एक तरीके का व्यापक नजरिया है ना। तो mister Khan focused less time on Pakistan launching a broadside against India. तो मिस्टर खान ने पाकिस्तान पे कम फोकस किया, भारत पे ज़्यादा फोकस किया, भारत के खिलाफ ज़्यादा फोकस रहा, यानी कि मिस्टर इमरान खान की जो बातें रही वे ज़्यादातर भारत के संबंध में और भारत के खिलाफ रही। आगे देखते हैं, Mister Modi made no reference to Pakistan, कि भाई मिस्टर मोदी ने अपनी स्पीच में पाकिस्तान का किसी तरह का कोई रेफरेंस ही नहीं दिया ना, किसी तरह का कोई उल्लेख ही नहीं किया, किसी तरह का पाकिस्तान का कोई संदर्भ ही नहीं दिया मिस्टर मोदी ने अपनी भाषण में। And spoke about terrorism, about यानी के बारे में, और मिस्टर मोदी किस संबंध में बोले, किसके बारे में बोले, आतंकवाद के बारे में। Only in broader terms, broader terms का मतलब होता है एक व्यापक दायरा, है ना, एक विस्तृत दायरा, यानी कि मिस्टर मोदी ने पाकिस्तान का जो है संदर्भ नहीं दिया, उन्होंने जो अपना भाषण दिया उसमें आतंकवाद का उल्लेख किया, लेकिन आतंकवाद का उल्लेख जो है व्यापक अर्थों में किया। ऐसा नहीं कि भाई पाकिस्तान की ओर इशारा करके सिर्फ पाकिस्तान का नाम लेके जो है उन्होंने बात कही, उन्होंने जो है बात कही आतंकवाद के बारे में वे बोले, लेकिन आतंकवाद के बारे में जो बोले वे एक तरीके से व्यापक तरीके से बोले ना, इन ब्रॉडर टर्म्स।
A reply to Mister Khan's speech was left to an Indian diplomat who described, कि भाई मिस्टर खान ने जो भी बातें कही यूनाइटेड नेशंस की इस मीटिंग में, मिस्टर खान ने जो भी बातें कही उनका जो जवाब है वह छोड़ दिया गया। किसके द्वारा? इंडियन डिप्लोमेट के द्वारा, भारतीय राजनयिक, है ना। डिप्लोमेट का मतलब होता है राजनयिक, है ना, कि एक तरीके से। तो भारत के जो डिप्लोमेट हैं उन्होंने क्या किया, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की स्पीच का जो है जवाब दिया। हु डिस्क्राइब्ड, तो ये जो इंडियन डिप्लोमेट हैं, ये जो भारतीय राजनयिक हैं, इन्होंने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की स्पीच को डिस्क्राइब किया, वर्णित किया, it as an incessant rant. Incessant का मतलब होता है लगातार, बिना रुके। इंसेसेंट का मतलब होता है लगातार, बिना रुके। अगला शब्द आया रेंट, है ना। रेंट का मतलब होता है एक तरीके का गुस्सा, है ना। रेंट का R A N T, rant का मतलब होता है एक तरीके का ऐसा गुस्सा जिसमें आप अनियंत्रित तरीके से अनाप शनाप बोले चले जाते हो, उसे कहा जाता है रेंट, है ना। जैसे हम कह सकते हैं कि भाई विपक्ष जो है सरकार के खिलाफ जब तब रेंटिंग करता रहता है, यानी कि एक तरीके से गुस्से में अनियंत्रित तरीके से किसी के भी खिलाफ मूर्खतापूर्ण या अनाप शनाप बातें किए जाना, उसे कहा जाता है रेंट। तो इमरान खान की जो स्पीच थी उस स्पीच को भारतीय राजनयिक ने क्या कह के वर्णित किया? उस स्पीच के बारे में भारतीय राजनयिक ने कहा कि भाई इमरान खान की जो स्पीच है यह एक लगातार कही जाने वाली रेंट है, है ना, लगातार कही जाने वाली अनियंत्रित तरीके से निकाले जा, निकाला जाने वाला गुस्सा है ना, जिसमें अनाप शनाप बातें की गई हैं। एंड और क्या कहा इंडियन डिप्लोमेट ने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की स्पीच के संबंध में कि भाई उन्होंने ये कहा कि भाई उनकी जो स्पीच है, यानी कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की जो स्पीच है वह झूठ से भरी हुई है, लाइज, मिस इन्फॉर्मेशन, उसमें गलत जानकारी है, एंड वार मॉन्गरिंग। देखना वार, वार का मतलब तो आप जानते ही हैं ना, युद्ध है ना। वार मॉन्गरिंग का मतलब होता है, देखो वार मॉन्गरर याद है किसे कहते हैं ना, वार मॉन्गर जो होता है ना वो क्या करता है, युद्ध को भड़काता है। वार मॉन्गरिंग का मतलब होता है ऐसी बातें करना जो कि हिंसा को बढ़ावा दे, ऐसी बातें करना जो कि युद्ध को बढ़ावा दे। तो यही पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की स्पीच के संबंध में इंडियन डिप्लोमेट ने कहा कि भाई प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की जो स्पीच है उसमें क्या कहा गया है, लगातार जो है एक तरीके से गुस्सा निकाला गया है ना, अनाप शनाप बातें बोली गई है ना, मूर्खतापूर्ण बातें बोली गई है। इसके अलावा उस स्पीच में झूठ है, गलत जानकारियां हैं और ऐसी बातें हैं जो कि युद्ध को उकसाती हैं, जो कि युद्ध को भड़काती हैं। Mister Khan's references to India, कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इंडिया के संदर्भ में जो बातें कही है ना, कि भाई जो इंडिया का उन्होंने संदर्भ दिया, Mister Khan's references to India which formed more than a third of his text, यानी कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने भारत के संदर्भ में जो भी बातें कही है ना, कुल मिला के जो भी जितनी भी स्पीच उन्होंने दी उस स्पीच का एक तिहाई भाग भारत पे केंद्रित था। विच फॉर्म्ड का मतलब है निर्मित किया, more than a third of his text. Text का मतलब है कि भाई जो बात उन्होंने कही, जो स्पीच उन्होंने दी, यानी कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो भी स्पीच दी उसमें से एक तिहाई समय उन्होंने भारत के संदर्भ में दिया। Which formed more than a third of his text repeated. अब मिस्टर खान ने अपनी स्पीच में किया क्या? रिपीटेड है ना, दोहराया। किस चीज को दोहराया? Repeated the vilification in his previous speeches. Vilification, vilification का मतलब होता है किसी को विलेन बना देना, किसी को खलनायक बना देना। तो मिस्टर खान ने अपनी स्पीच में भारत को खलनायक की तरह प्रस्तुत करने की कोशिश की, जैसा कि उन्होंने अपनी प्रीवियस speeches में भी किया है। प्रीवियस मतलब पूर्व, कि भाई मिस्टर खान ने अपने जो पूर्व भाषण दिए हैं उन भाषण में भी उन्होंने भारत को खलनायक बनाने की कोशिश की है। ऐसा ही कुछ इस स्पीच में उन्होंने किया। क्या-क्या बातें उन्होंने कही? अक्यूजिंग द मोदी गवर्नमेंट। अब देखो इसको ध्यान से देना, क्या मतलब हुआ इसका? अक्यूजिंग द मोदी गवर्नमेंट का मतलब हुआ मोदी गवर्नमेंट पर आरोप लगाते हुए, अक्यूजिंग द मोदी गवर्नमेंट यानी मोदी गवर्नमेंट पर आरोप लगाते हुए, of state sponsorship of Islamophobia. देखो ध्यान देना, फोबिया का मतलब होता है डर, किसी भी तरह का जो डर होता है ना उसे कहा जाता है फोबिया। इस्लामोफोबिया का क्या मतलब हो गया? इस्लाम से डर लगना, है ना, कि भाई ये जो इस्लाम रिलीजन है इस धर्म से जो है भय। तो देखो उन्होंने जो है मिस्टर इमरान खान ने मोदी गवर्नमेंट पर यह आरोप लगाया कि मोदी गवर्नमेंट जो है क्या कर रही है, स्पॉन्सर कर रही है। स्पॉन्सरशिप का मतलब होता है संरक्षण देना, आर्थिक संरक्षण देना, राजनीतिक संरक्षण देना, सामाजिक संरक्षण देना, है ना, है ना। यानी कि आप क्या करते हो, किसी भी चीज़ को विकसित करने में जब अपनी तरफ से उसको प्रोटेक्ट करने में अपना योगदान देते हो ना, उसे कहा जाता है स्पॉन्सरशिप। तो मिस्टर इमरान खान के द्वारा मोदी गवर्नमेंट पर आरोप लगाया गया कि भाई मोदी गवर्नमेंट जो है वो क्या कर रही है, वो जो है संरक्षण दे रही है किस चीज़ को, इस्लामोफोबिया को। यानी कि एक तरीके से लोगों में ये भय जो है पैदा किया जा रहा है, इस्लाम का भय पैदा किया जा रहा है और मोदी सरकार इस भय को संरक्षण दे रही है। ऑफ फॉलोइंग, देखो और क्या क्या आरोप लगाए मिस्टर इमरान खान ने। एक तो ये आरोप हो गया ऑफ फॉलोइंग, फॉलोइंग का मतलब है अनुसरण करना, of following an extremist ideology. Extremist का मतलब होता है अतिवादी। अतिवादी मतलब एकदम आप जब कट्टर रवैया अपना लेते हो ना उसको कहा जाता है एक्सट्रीमिस्ट, है ना। जब आप दूसरे पक्ष की बिल्कुल नहीं सुनते हैं ना, बिल्कुल अति पे उतर आते हो, उसको कहा जाता है एक्सट्रीमिस्ट। और आइडियोलॉजी का मतलब हो गया विचारधारा, of following an extremist ideology. तो मिस्टर इमरान खान ने कहा मोदी गवर्नमेंट के, एक तो ये आरोप लगाया कि भाई मोदी गवर्नमेंट जो है इस्लाम के भय को लोगों में बढ़ावा दे रही है। दूसरा आरोप लगाया कि भाई जो मोदी गवर्नमेंट है वो क्या कर रही है, एक ऐसी विचारधारा का पालन कर रही है जो कि अतिवादी विचारधारा है ना, जो कि आरएसएस की है, ऑफ द आरएसएस, कि आरएसएस की जो कट्टर विचारधारा है उस विचारधारा को मोदी गवर्नमेंट जो है फॉलो कर रही है। Which he claims is inspired by. अब देखो ये जो आरएसएस की जो विचारधारा है ना उसके बारे में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का दावा है, है ना, कि क्लेम्स का मतलब है कि भाई ये जो आरएसएस की आइडियोलॉजी है इसके बारे में मिस्टर इमरान खान दावा करते हैं is inspired by Nazi concepts, कि भाई ये जो आरएसएस की जो विचारधारा है ना, मिस्टर इमरान खान के दावे के अनुसार जो आरएसएस की विचारधारा है यह प्रेरित है, किस चीज़ से प्रेरित है? बाय नाजी कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट का मतलब होता है एक तरीके का विचार, है ना, एक तरीके की अवधारणा। By Nazi concept of racial purity. Racial का मतलब होता है नस्ल से संबंधित, प्योरिटी यानी हो गया शुद्धता, एंड सुप्रीमेसी का मतलब हो गया कि भाई आप सर्वश्रेष्ठ हो, आप सर्वोच्च हो। तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का मानना है कि आरएसएस की जो विचारधारा है वो बहुत ही अतिवादी विचारधारा है, वो कट्टर विचारधारा है, और वह विचारधारा जो है एक तरीके से नाजी, ये जो एक तरीके से नाजी आंदोलन था ना हिटलर के नेतृत्व में जर्मनी में जो चला था, है ना, उससे प्रेरित है ना। भाई नाजी में क्या बात की गई थी, ये जो एक तरीके से नाजी लोग थे, है ना, यानी कि हिटलर के अंतर्गत जो लोग काम कर रहे थे, है ना, वे क्या बात करते थे? वे बात करते थे कि भाई जर्मन के जो लोग हैं वो बिल्कुल प्योर है। तो ऐसी ही बात आरएसएस करता है ना, नस्ल से संबंधित शुद्धता की बात आरएसएस करता है, ठीक नाजी लोगों के समान, है ना, एंड सुप्रीमेसी। और जैसे हिटलर जर्मनी के लोगों को सर्वश्रेष्ठ मानता था, हिटलर का कहना था कि भाई जो नाजी लोग हैं वे सर्वश्रेष्ठ है, इसी तरह से आरएसएस में भी, आरएसएस की भी जो विचारधारा है वह आरएसएस से जुड़े हुए लोगों को सर्वश्रेष्ठ मानती है, उन्हें ही शुद्ध मानती है। इसके अलावा और क्या आरोप लगाया मिस्टर मोदी पर मिस्टर खान ने? End of planning to cleanse, end of planning, है ना। इसके अलावा मिस्टर इमरान खान ने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पर आरोप लगाया कि भाई जो मिस्टर नरेंद्र मोदी हैं ये प्लान बना रहे हैं, योजना बना रहे हैं। किस बात की योजना बना रहे हैं? To cleanse the country of minority, कि मिस्टर मोदी अल्पसंख्यकों से देश को साफ करने की योजना बना रहे हैं। यानी कि मिस्टर मोदी का प्लान है, मिस्टर मोदी जो है सफाया कर देना चाहते हैं। किसका सफाया कर देना चाहते हैं? कि भाई भारत में जो भी माइनॉरिटीज़ हैं, भारत में जो भी अल्पसंख्यक वर्ग हैं, उनका सफाया करने का प्लान मिस्टर मोदी बना रहे हैं। तो ऐसे कुछ आरोप मिस्टर खान ने अपनी स्पीच में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और भारत के खिलाफ लगाए। आगे देखते हैं, Extreme comparisons were made. Extreme का मतलब वही मैंने आपको बताया ना, बिल्कुल अति, है ना, बिल्कुल अति कर देना किसी चीज़ की, उसको कहा जाता है एक्सट्रीम। कंपैरिजंस का मतलब हो गया तुलनाएं, है ना। Were made between the citizenship amendment का मतलब होता है संशोधन या फिर सुधार, है ना, अमेंडमेंट का मतलब संशोधन, act and the Nuremberg laws. अब देखो ये ध्यान देना, ये जो न्यूरेमबर्ग लॉज की हम बात कर रहे हैं, न्यू, न्यूरेमबर्ग लॉज कौन से है? न्यूरेमबर्ग लॉज ये संबंधित है जर्मनी से, है ना, कि ये जो एक तरीके से हिटलर के नेतृत्व में ये जो नाजी लोग थे ना, तो इन्होंने क्या किया था, एक तरीके से यहूदियों के खिलाफ कुछ कानून बनाए थे, है ना। उन कानूनों को आप कह सकते हो क्या, न्यूरेमबर्ग लॉस, है ना। इन कानूनों के माध्यम से आप कह सकते हो कि भाई यहूदियों पर जो है अत्याचार किया गया है ना, तो इस तरह के कानून। तो भारत में ये जो सिटीजनशिप एक्ट बनाया गया है, नागरिकता संशोधन विधेयक जो बनाया गया है, नागरिकता संशोधन कानून जो बनाया गया है, इस कानून को तुलना किया गया किससे, नाजी लोगों के न्यूरेमबर्ग लॉ से जो है तुलना की। किसने? मिस्टर इमरान खान, है ना। Extreme comparisons were made, comparisons का मतलब, कंपैरिजन मतलब हो गया तुलना, कंपैरिजन्स तुलनाएँ, कि भाई बिल्कुल अतिवादी तुलनाएँ मिस्टर खान के द्वारा की गई किन किन चीज़ों में, भारत के नागरिकता कानून में और जर्मनी के या फिर नाजी लोगों के न्यूरेमबर्ग लॉज के बीच में। एज वेल एज साथ ही साथ between detention camps in Assam and the concentration camp of Nazi Germany. Concentration camp जानते हो आप किसे कहते हैं? कंसंट्रेशन कैंप जो है खास करके जर्मनी में हिटलर ने क्या है कि यहूदियों के मा-, यहूदियों को मारने के लिए, यहूदियों को यातनाएँ देने के लिए, उन्हें सताने के लिए, है ना, क्या किया था, कैंप के निर्माण किया था, है ना, कि बड़े-बड़े कैंप होते थे, उन कैंप में यहूदियों को एक तरीके से रखा जाता था और उन्हें तरह-तरह की यातनाएँ दी जाती थी। तो यहूदियों के एक तरीके से ये जो नाजी यानी कि हिटलर के शासन के दौरान यहूदियों पर अत्याचार करने के लिए जो कंसंट्रेशन कैंप बनाए गए थे, जिनमें यहूदी, जिनमें यहूदियों को यातनाएँ दी जाती थी, उन कैंप की तुलना की गई किन चीज़ों से, डिटेंशन कैंप इन असम। डिटेंशन का मतलब होता है हिरासत, कि भाई भारत ने भी असम में अगर किसी तरह का उपद्रव देखने को मिलता है, है ना, किसी तरह की हिंसात्मक गतिविधियां देखने को मिलती है, तो ऐसे लोगों को अरेस्ट करने के लिए डिटेंशन कैंप बना रखे हैं भारत ने भी। तो भारत तो क्या किया मिस्टर इमरान खान ने, असम में भारत ने जो डिटेंशन कैंप बना रखे हैं उन डिटेंशन कैंप की तुलना नाजी जर्मनी के कंसंट्रेशन कैंप से की। आगे देखते हैं नेक्स्ट, और आगे हम बात करते हैं, ही लॉन्च्ड इनटू अ डायट्राइब। देखो डायट्राइब का मतलब होता है किसी के खिलाफ कठोर बातें कहना, है ना, किसी के खिलाफ बहुत ही ज़्यादा कठोर बातें कहना, है ना, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से किसी की आलोचना करना। तो नेक्स्ट ही लॉन्च, लॉन्च्ड ये का मतलब है यहाँ पे शुरुआत करना। He launched into a diatribe on Jammu and Kashmir. तो जम्मू एंड कश्मीर के मुद्दे को लेकर भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बहुत ही कठोर बातें कही। मोर और लेस मिररिंग, देखो यहाँ पे मिररिंग का मतलब है प्रदर्शित करते हुए, दिखाते हुए। तो मिस्टर इमरान खान ने जम्मू एंड कश्मीर के संबंध में जो बातें कही है ना, तो कम या ज़्यादा आप कह सकते हो उन बातों के द्वारा प्रदर्शित हुआ। क्या चीज़ें प्रदर्शित हुई? His speech of last year. देखो क्या हुआ कि भाई पिछले साल जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जम्मू एंड कश्मीर के संबंध में जो भाषण दिया था, उसी भाषण का प्रतिबिंब हमें अभी हाल ही के भाषण में देखने को मिला। मिस्टर यानी कि इमरान खान ने अभी हाल ही में जर्मनी, अब मिस्टर इमरान खान ने अभी हाल ही में जम्मू एंड कश्मीर के संबंध में जो बातें कही ना, ऐसी ही कुछ कम या ज़्यादा बातें उन्होंने पिछले साल कही थी जम्मू एंड कश्मीर के संबंध में। विच इंक्लूडेड, जिसमें कि शामिल था अक्यूजेशंस। अब देखो जम्मू एंड कश्मीर के संबंध में मिस्टर इमरान खान ने जो बातें कही, उन बातों में क्या कहा गया? उन बातों में आरोप लगाए गए, इल्जाम लगाए गए, एक्यूजेशंस दैट, क्या आरोप लगाए गए? दैट द गवर्नमेंट्स मूव्स, कि भाई जो भारत सरकार है उसके जो कदम है टू डाइल्यूट। देखो डाइल्यूट का मतलब होता है किसी चीज़ को कमज़ोर करना, किसी चीज़ को हल्का करना, है ना, किसी चीज़ की ताकत को कम कर देना, उसे कहा जाता है डाइल्यूट।
आर्टिकल 370 है ना, which included accusations that the government's moves to dilute article 370 and reorganize Jammu and Kashmir state into union territories were akin to, akin to का मतलब होता है सिमिलर टू, के समान, a final solution of genocide for the state. अब देखो इन्होंने क्या बात कही है ना, मिस्टर इमरान खान ने कहा कि भाई उन्होंने ये आरोप लगाए भारत पर खिल-, भारत पर, भारत की सरकार के खिलाफ कि भाई भारत की सरकार ने आर्टिकल 370 को पूरी तरीके से कमज़ोर कर दिया है, पूरी तरीके से डाइल्यूट कर दिया है। तो इसके, इसके अलावा भारत सरकार ने और क्या किया, यानी कि इस तरह के जो कदम भारत सरकार ने उठाए हैं ना, मूव्स का मतलब हो गया कदम, कि भाई भारत सरकार ने इस तरह के जो कदम उठाए हैं, किस तरह के कदम, कि आर्टिकल 370 को पूरी तरीके से कमज़ोर कर दिया है। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर को रीऑर्गेनाइज किया है, रीऑर्गेनाइज का मतलब पुनर्संगठित करना है ना, कि भाई जम्मू एंड कश्मीर को पुनर्संगठित किया है उन्होंने, और दो यू, और इनटू यूनियन टेरिटरीज है ना, और यूनियन टेरिटरीज में केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया है। तो ये जो भारत सरकार के कदम है, है ना, वर है ना, ये जो भारत सरकार के कदम है ये सिमिलर है, समान है, किस चीज़ के समान है? अब फाइनल सॉल्यूशन, फाइनल सॉल्यूशन का मतलब है अंतिम समाधान of genocide for the state, है ना। ये आप इस तरह से मानो कि भाई भारत सरकार ने ये जो कदम उठाए ना, इन कदमों को आप कह सकते हो ये कदम किसके समान है, अंतिम समाधान, जीनोसाइड। जीनोसाइड का मतलब होता है नरसंहार, व्यापक पैमाने पर लोगों को मार डालना, उसे कहा जाता है जीनोसाइड, है ना। ये जो साइड आया ना इसके सी I D, इसका मतलब होता है किसी की हत्या करना, है ना, और ये जीनोसाइड का मतलब हो गया भाई लोगों की हत्या करना। तो कुल मिला के भारत सरकार का जम्मू एंड कश्मीर के संबंध में जो स्टेप भारत सरकार ने लिए, उन स्टेप्स को मिस्टर इमरान खान ने कहा कि भाई ये जो स्टेप्स हैं, ये स्टेप्स को आप कह सकते हो कि एक तरीके से आपने क्या किया है, नरसंहार के समान काम किया है आपने। एक तरीके से ये जो कदम भारत सरकार ने उठाए ना, ये कदम आप कह सकते हो कि ये कदम जो है समान है, किसके समान है, ये कदम जो है एक तरीके से नरसंहार के समान है। मतलब आपने एक तरीके से नरसंहार से जितना नुकसान होता है ना, कुछ कुल मिला के लगभग ऐसा ही नुकसान आपने जम्मू एंड कश्मीर को पहुंचाया है। एंड कॉन्ट्रावेंस यूएन लॉज, और भारत सरकार ने जम्मू एंड कश्मीर के संबंध में जो कदम उठाए हैं ये उल्लंघन करते हैं। कॉन्ट्रावेन का मतलब होता है उल्लंघन करना, है ना, विरोध में होना। यूएन लॉज कि यूनाइटेड नेशंस के जो नियम और कानून बने हुए हैं उन कानून के विरोध में जाती हैं, उन कानूनों के विरोध में जाते हैं जम्मू एंड कश्मीर के संबंध में भारत के द्वारा उठाए गए कदम। आगे देखते हैं, ही कंक्लूडेड विथ अ रेफरेंस, है ना। फिर देखो जो उन्होंने अपना एक तरीके ही कंक्लूडेड, कंक्लूडेड यानी एकदम निष्कर्ष, नतीजा। He concluded with a reference to LOC tension, है ना। रेफरेंस का मतलब है संदर्भ देते हुए, एलओसी टेंशन, है ना। क्या हुआ, he concluded with a reference to LOC tension, कि भाई फाइनली उन्होंने जो है अपना जो भाषण था उस भाषण का निष्कर्ष, उस भाषण का नतीजा उन्होंने निकाला संदर्भ देते हुए, किसका, एलओसी पे जो टेंशन है ना, लाइन ऑफ कंट्रोल जो है ना, भारत और पाकिस्तान के बीच की जो सीमा रेखा है ना, उसे बोलते हैं हम एलओसी। तो एलओसी पे जो तनाव है, उन तनावों के संदर्भ में बात करते हुए उन्होंने अपनी स्पीच को समाप्त किया। तो क्या बात की उन्होंने एलओसी के संबंध में? टेंशन का मतलब हो गया तनाव। Where cease fire, cease fire का मतलब होता है युद्ध विराम। सीज फायर का मतलब होता है युद्ध विराम। Where cease fire violations have risen, तो एलओसी के संबंध में उन्होंने अपना, अपनी स्पीच को जो है फाइनली समाप्त किया। और क्या कहा उन्होंने एलओसी के संबंध में, जहां पर कि वेयर सीज फायर वायलेशन, युद्ध विराम उल्लंघन। सीज फायर वायलेशन का मतलब होता है दो देशों के बीच में बातचीत हो रखी है कि भाई ना आप हमारे ऊपर आक्रमण करोगे ना हम आपके ऊपर आक्रमण करेंगे, लेकिन तो ये जो अगर किसी इसका उल्लंघन कर दिया जाता है और अटैक कर दिया जाता है, इसको कहा जाता है सीज फायर वायलेशन का मतलब है उल्लंघन है ना, युद्ध विराम का उल्लंघन। Have reason, reason का मतलब है और ज़्यादा बढ़ जाना। तो editorial यही कहना चाहता है कि भाई इमरान खान ने अपनी स्पीच के फाइनल पार्ट में एलओसी के तनावपूर्ण स्थिति के बारे में बात की। उन्होंने बताया कि भाई है ना, जहाँ पर कि है ना, इसके बारे में बात की है ना कि जहाँ पर कि क्या हमें देखने को मिला है कि भाई ये जो युद्ध विराम का उल्लंघन है ना, ये ज़्यादा बढ़ चुके हैं। Ending on an exaggerated note, exaggerated का मतलब होता है अतिशयोक्तिपूर्ण, किसी बात को और ज़्यादा बड़ा चढ़ाकर बताना, उसे कहा जाता है एग्जैजरेटेड, है ना। एग्जैजरेटेड नोट दैट रिफर्ड का मतलब है, रिफर्ड का मतलब है इसका संदर्भ देना, दैट रिफर्ड टू कश्मीर। तो फाइनली एलओसी के संबंध में उन्होंने जो बात कही है ना, एंड करते हुए, अपनी स्पीच को एंड करते हुए ना, लेकिन स्पीच को एंड तो किया, लेकिन किस तरह से, मतलब बड़ा चढ़ा के, एक बड़ा चढ़ा के अपनी स्पीच को और ज़्यादा बड़ा चढ़ा के, दैट रिफर्ड, और उसमें जो है उन्होंने संदर्भ दिया अपनी स्पीच में टू कश्मीर के संबंध में as a nuclear flash point, है ना। न्यूक्लियर देखो फ्लैश पॉइंट का मतलब होता है कोई ऐसी घटना जहां पर कि हिंसा की वारदात हो सकती है ना, मतलब हिंसात्मक जो घटनाएं होती है ना, उसके संबंध में अगर आप बात करते हो ना, तो उसको आप बोलोगे, उसको आप बोलते हो फ्लैश पॉइंट। फ्लैश पॉइंट का मतलब है कि भाई ऐसा क्षेत्र जहां पर हिंसात्मक घटनाएं हो सकती हैं ना, वो उसको बोलते हैं flash point. Nuclear flash point का मतलब हो गया यानी कि उन्होंने अपने भाषण के अंत में निष्कर्ष निकालते हुए कश्मीर एलओसी के संबंध में ये बात कही कि भाई ये जो क्षेत्र है ऐसा क्षेत्र है जहां पर कभी भी परमाणु से संबंधित घटनाएं हो सकती हैं, यानी कि एक तरीके से परमाणु युद्ध छिड़ सकता है, परमाणु हिंसा हो सकती है, ऐसी कुछ बात उन्होंने कश्मीर के संबंध में कही। आगे देखते हैं। अब देखो mister Khan speech can be easily countered, कि भाई ये जो मिस्टर इमरान खान है उनका जो भाषण है कैन बी है ना, उसे किया जा, कैन बी वह हो सकता है इजीली काउंटर। काउंटर करने का मतलब होता है जैसे आपने कुछ आर्ग्यूमेंट दिए, अब मैं आपके खिलाफ आर्ग्यूमेंट देता हूँ, इसका मतलब है मैं आपका काउंटर करता हूँ, मुकाबला करना है ना, किसी के खिलाफ कुछ कहना या मुकाबला करना। तो मिस्टर खान का जो भाषण है उसका उन, उस भाषण में जो तर्क दिए गए हैं आसानी से उन तर्कों को, उन तर्कों के खिलाफ तर्क दिए जा सकते हैं, है ना। एंड डिसमिस्ड, और मिस्टर खान ने जो बातें कही उनको डिसमिस किया जाता है, डिसमिस किया जा सकता है, खारिज किया जा सकता है उनके खिलाफ तर्क देकर। एज द गवर्नमेंट हैज, और जैसा कि भारत सरकार ने किया है, एज द गवर्नमेंट हैज, और जैसा कि भारत सरकार कर चुकी है।
Pakistan on record on minorities. अब देखो पाकिस्तान के संदर्भ में अगर हम बात करें कि पाकिस्तान का खुद का जो रिकॉर्ड है ना अल्पसंख्यकों को लेकर, माइनॉरिटीज का मतलब हो गया अल्पसंख्यकों को लेकर, है ना, उसको देख लेते हैं हम क्या है पाकिस्तान का रिकॉर्ड अल्पसंख्यकों को लेकर, इंक्लूडिंग इट्स ओन लॉज, कि भाई पाकिस्तान ने अपने स्वयं के जो कानून बनाए हैं, दैट इवन प्रिवेंट, जो कि यहाँ तक कि रोकते हैं, दैट इवन प्रिवेंट, यहाँ तक कि वे कानून जो कि पाकिस्तान ने अल्पसंख्यकों के लिए बनाए हैं वे रोकते हैं, इवन प्रिवेंट माइनॉरिटीज, अल्पसंख्यकों को रोकते हैं, from holding high office. Hold का मतलब है किसी चीज को धारण करना, high office, holding high office का मतलब है कि भाई पाकिस्तान के जो उच्च ऑफिस हैं, है ना, पाकिस्तान के जो वरिष्ठ मंत्रालय हैं या फिर बड़े-बड़े ऑफिस हैं, उन ऑफिस में अल्पसंख्यक लोग जो है वे अपना स्थान नहीं पा सकते हैं ना। यानी कि देखो पाकिस्तान जो है बात कर रहा है भारत के संदर्भ में कि भारत जो है अल्पसंख्यकों, भाई पाकिस्तान का क्या कहना है, क्या आरोप लगाए पाकिस्तान ने भारत पर कि भाई पाकिस्तान कि भाई जो भारत है वो अल्पसंख्यक लोगों पर अत्याचार कर रहा है। लेकिन अगर हम पाकिस्तान के संदर्भ में बात करें तो पाकिस्तान ने खुद ने अपने ऐसे कानून बना रखे हैं जिन कानूनों के तहत पाकिस्तान में रहने वाले अल्पसंख्यक पाकिस्तान के बड़े ऑफिस में किसी पद को नहीं संभाल सकते। कंप्लीटली डेमोलिश पाकिस्तान क्रेडेंशियल, तो ये जो पाकिस्तान का खुद का रिकॉर्ड है ना, ये डेमोलिश, डेमोलिश का मतलब होता है किसी चीज़ का नाश कर देना, है ना, किसी चीज़ को, किसी चीज़ का ध्वंस कर देना। तो पाकिस्तान का जो खुद का रिकॉर्ड है ये अपने आप में नाश कर देता है किसका, पाकिस्तान क्रेडेंशियल्स। क्रेडेंशियल का मतलब क्या होता है? क्रेडेंशियल का मतलब होता है कि भाई आप, कि भाई आपका एक तरीके से आप कह सकते हो कि आपकी योग्यता, आपकी योग्यता का प्रमाण, उसे हम बोलते हैं क्रेडेंशियल, है ना। क्रेडेंशियल का मतलब होता है कि भाई प्रूफ ऑफ समवन्स एबिलिटीज, है ना, आपकी योग्यता का प्रमाण, है ना। To attack India, completely demolishes Pakistan credentials to attack India, कि भाई ये जो पाकिस्तान भारत पर अटैक कर रहा है ना, जिन बातों के आधार पर, वे बातें तो पाकिस्तान के लिए ही लागू नहीं होती। पाकिस्तान बात करता है कि भाई भारत जो है वह अल्पसंख्यकों को हानि पहुंचा रहा है, पाकि भारत जो है अल्पसंख्यकों के खिलाफ जो है कई तरह के कानून लेके आ रहा है। लेकिन अगर हम पाकिस्तान की खुद की बात करें तो पाकिस्तान के अल्पसंख्यकों से संबंधित जो कानून है वे अल्पसंख्यकों को उच्च ऑफिस में पद धारित करने से रोकते हैं। Which is a constitutionally declared secular democracy. अब देखो ये भारत के बारे में बात कही है, क्या बात कही है भारत के बारे में कि विच इज, भारत के लिए कहा गया है which is a constitutionally declared, कि भारत जो है संवैधानिक रूप से घोषित किया गया एक धर्मनिरपेक्ष प्रजातंत्र है, है ना, डेमोक्रेसी, यानी कि भारत जो है, भारत जो है संवैधानिक रूप से घोषित किया गया एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, एक धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्र है। आगे देखते हैं, Mister Khan's accusations of Indian state terrorism, है ना, of Indian state terrorism come even as his country faces a decisive moment at the Financial Action Task Force in October. अब देखो मिस्टर खान ने पाकिस्तान पर एक तरीके से जो आतंकवाद के आरोप लगाए हैं ना, मिस्टर खान एक्यूजेशंस का मतलब है आरोप ऑफ इंडियन स्टेट टेररिज्म, कि भाई एक त-, ब-, कि भाई इमरान खान ने भारत के ऊपर आतंकवाद से संबंधित जो आरोप लगाए हैं ना, वे आतंकवाद के आरोप आए हैं, यानी कि आतंकवाद के आरोप इमरान खान के द्वारा भारत पर लगाए गए हैं एक ऐसे समय पर, even as at the same time, even as का मतलब होता है at the same time his country, कि पाकिस्तान जो है ना उसे सामना करना पड़ रहा है। Pakistan faces a decisive moment, decisive moment का मतलब होता है निर्णायक क्षण, a decisive moment at the Financial Action Task Force. देखना, ध्यान देना, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। क्या काम है इसका? Financial Action Task Force, Financial Action Task Force का काम है पूरे इंटरनेशनल स्तर पर, है ना, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह देखना कि कोई देश आतंकवादियों को फंडिंग तो नहीं कर रहा, कोई देश आतंकवादियों को पैसा तो उपलब्ध नहीं करा रहा, ये देखना। अब ये जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है इसने पाकिस्तान को शक के दायरे में ले रखा है। अब देखो ये जो अक्टूबर में जो है ना इसकी एक मीटिंग होगी, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की एक मीटिंग होगी अक्टूबर में, और उस मीटिंग में पाकिस्तान से सवाल किए जाएँगे आतंकवाद के संबंध में कि भाई पाकिस्तान को, ये जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है ना, इसने कुछ बातें पाकिस्तान को दी थी, कुछ बातें दी थी पाकिस्तान को, कुछ एजेंडा दिए थे कि भाई आप इन कार्यसूची पर काम करो, कि भाई फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के द्वारा कुछ बातें पाकिस्तान को कही गई थी और पाकिस्तान को कहा गया था कि पाकिस्तान इन बातों पर अमल करे। तो अक्टूबर में जब मीटिंग होगी तब पाकिस्तान से पूछा जाएगा कि भाई आतंकवाद को रोकने में जो बातें आपसे कही गई थी उन बातों में आपने क्या-क्या स्टेप्स लिए, उन बातों में आपने क्या-क्या कदम उठाए, वो बताओ, है ना। अब देखते हैं आगे, where Pakistan has been kept on a grey list. तो ये जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है इसने क्या किया है, पाकिस्तान को, पाकिस्तान हैज बीन केप्ट, पाकिस्तान को रखा गया है, Pakistan has been kept on a grey list. Grey list का मतलब होता है एक ऐसी लिस्ट, यानी कि अगर कोई भी कंट्री ग्रे लिस्ट में है ना तो इसका मतलब है वह देश शक के दायरे में है, यानी कि उस देश के, उस देश के लिए फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स को लगता है कि भाई ये देश जो है आतंकवाद को पनाह दे रहा है, है ना। तो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रख रखा है कब से, सिंस जून 2018, कि पाकिस्तान जो है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में है कब से, जून 2018 से, है ना। तो देखो कि भाई पाकिस्तान खुद जो है ग्रे लिस्ट में है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की, और आरोप लगा रहा है किस पे, भारत के ऊपर आतंकवाद का, है ना। तो ये editorial कहना चाह रहा है। आगे देखते हैं, His accusations कि भाई पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो आरोप लगाए on the reorganisation of Jammu and Kashmir, कि भाई भारत ने जो जम्मू एंड कश्मीर को रीऑर्गेनाइज किया ना, पुनर्गठित किया, तो इससे संबंधित जो आरोप पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने लगाए हैं, एंड ऑफ अटेम्प्टिंग, और क्या आरोप लगाए हैं उन्होंने, and of attempting demographic changes. Demographic changes का मतलब होता है जनसांख्यिकीय परिवर्तन। डेमोग्राफिक चेंजेस का मतलब होता है जनसांख्यिकीय परिवेशन, परिवर्तन, यानी कि किसी पर्टिकुलर क्षेत्र में किसी पर्टिकुलर धर्म के या किसी पर्टिकुलर जाति के लोगों की संख्या ज़्यादा है तो उन्हें वहाँ से हटाना है ना, तो इसको कहा जाता है कि भाई जनसंख्या में परिवर्तित करना है ना, डेमोग्राफिक चेंजेस। तो भारत पर जो आरोप मिस्टर इमरान खान ने लगाए, क्या क्या आरोप लगाए हैं, जम्मू एंड कश्मीर का को पुनर्गठित करने के आरोप लगाए हैं। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर का ये जो आप कह सकते हो कि ये जो डेमोग्राफ जम्मू एंड कश्मीर का जो जनसंख्या जनसांख्यिकीय बदलाव करने के जो आरोप लगाए हैं, आर इक्वली स्ट्रेंज। तो ये जो आरोप है ये भी बड़े ही अजीब है। स्ट्रेंज का मतलब हो गया अजीब, है ना, ये भी बड़े ही अजीब है। क्यों अजीब है ये आरोप? गिवन, ये आरोप अजीब है इस बात को ध्यान में रखते हुए, इस बात को देखते हुए, गिवन का मतलब होता है देखते हुए, ध्यान में रखते हुए, given Pakistan has itself just declared Gilgit Baltistan, है ना, कि भाई पाकिस्तान हैज इटसेल्फ, इस बात को ध्यान में रखते हुए कि पाकिस्तान ने अभी हाल ही में घोषित किया है किस चीज़ को, कि भाई ये जो गिलगिट बल्तिस्तान का जो क्षेत्र है ना, एक प्रांत है ये, एक, एक, इसको एक प्रांत घोषित किया है, गिलगिट बल्तिस्तान को एक प्रांत घोषित किया है। And has carried out, carry out का मतलब होता है किसी काम को अंजाम देना, और पाकिस्तान ने अंजाम दिया है किस चीज़ को, the resettlement of non Kashmiris. Resettlement का मतलब है दोबारा से किसी को बसाना, है ना, दोबारा से सेटलमेंट करना। Resettlement of non Kashmiris in Pakistan occupied Kashmir, कि भाई पाक अधिकृत कश्मीर है ना, Pakistan occupied Kashmir for decades, कि भाई पाकिस्तान ने कई दशकों से जो ये कश्मीर का क्षेत्र जो दबा रखा है ना भारत का, पी ओ के है ना, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है ना, पाक अधिकृत कश्मीर जो कई दशकों से पाकिस्तान के पास है, उस क्षेत्र में पाकिस्तान क्या कर रहा है कि नॉन कश्मीरियों को बसाने का प्रयास कर रहा है। तो ये जो पाकिस्तान के प्रयास हैं, क्या ये प्रयास डेमोग्राफिक चेंजेस के अंतर्गत नहीं आते? आगे देखते हैं कि इवन इफ, इवन इफ का मतलब है भले ही, sum of the concerns, concerns का मतलब हो गया चिंताएं, even if some of the concerns that were raised by Mister Khan are also being debated inside India, कि भले ही सम ऑफ द कंसर्न्स, कि भाई कुछ चिंताएं दैट वर रेज्ड जो कि उठाई गई, रेज का मतलब है उठाना, that were raised by Mister Khan, कि भले कि भले ही कुछ चिंताएं जो मिस्टर खान के द्वारा यूएन की बैठक में उठाई गई और ऑल्सो बीइंग डिबेटेड, उनके ऊपर विवाद किया जा रहा है, वाद विवाद किया जा रहा है भारत में, है ना, उनके ऊपर भारत में चर्चा की जा रही है। सांस, अब ये जो शब्द आया ना सांस, इस सांस का मतलब होता है एक तरीके से, इस सांस का मतलब होता है विदाउट, है ना, sans the over dramatic characterisation, है ना, sans the over dramatic characterisation, they are certainly not within the purview of another country.
कि देखो editorial क्या बात कहता है कि भाई ठीक है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो है उन्होंने कई ऐसी बातें कही जो कि बिल्कुल ही बेतुकी हैं, लेकिन फिर भी हो सकता है कि उनकी कई कुछ बातें हैं जो कि वास्तव में जिनके ऊपर सोचा जाना चाहिए, जिनके ऊपर विचार विमर्श किया जाना चाहिए, है ना। तो और उनके बा-, उन, तो उन बातों के ऊपर भारत में विचार विमर्श किया भी जा रहा है ना, are being debated inside India without the over dramatic characterization. Over dramatic मतलब होता है कुछ ज़्यादा ही ड्रामा दिखाना, है ना, कुछ ज़्यादा ही मतलब किसी बात में, किसी बात को लेकर बहुत ही ज़्यादा नाटकीयता दिखाना, उसको कहा जाता है ओवर ड्रामेटिक। कैरेक्टराइजेशन का मतलब है चित्रण करना, यानी कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की कुछ बातें हैं जिनको कि ज़्यादा बड़ा चढ़ाकर चित्रित न करते हुए, विदाउट, है ना, सांस का मतलब मैंने आपको बताया विदाउट, कि भाई कुछ बातें हैं उनकी जिनको ज़्यादा बड़ा चढ़ाकर चित्रित न करते हुए उन बातों के ऊपर भारत में डिस्कस किया जा रहा है ना। लेकिन फिर भी वे जो बातें हैं जिनके ऊपर भारत में डिस्कशन किया जा रहा है, they are certainly not within the purview of another country. They are certainly, वे बातें जो है निश्चित रूप से नहीं आती। परव्यू का मतलब होता है दायरा, ऑफ अनदर कंट्री, है ना, they are certainly not within the purview of another country. तो वे जो बातों, जिन बातों को लेकर भारत में डिस्कशन किया जा रहा है, है ना, ये बातें जो है अन्य किसी देश के दायरे में नहीं आती। And not a legitimate subject, legitimate का मतलब होता है वैध, कानूनन। And not a legitimate subject for his address, address का मतलब है संबोधन करना, एट द यूएन। Editorial कहना चाह रहा है कि भाई जिन बातों के ऊपर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपनी चिंताएं अभिव्यक्त की हैं उनमें से कुछ बातों के ऊपर भारत में भी जो है चर्चा की जा रही है, लेकिन वे जो बातें हैं वे बातें ऐसी बातें नहीं हैं जिनके ऊपर कोई देश जो है अपने दायरे में उन बातों को ले। और निश्चित रूप से ये बातें ऐसी बातें तो नहीं है जिनको आप वैध बातें नहीं कह सकते, इनको कानूनन बातें नहीं कह सकते for his address at the UN. कुल मिला के वे ऐसी बातें नहीं है कि आप उनको यूनाइटेड नेशंस की बैठक में संबोधित करो। ठीक है, कुछ बातें हैं जिन पर चिंता की जानी चाहिए, जिनके ऊपर विचार विमर्श किया जाना चाहिए, लेकिन ये बातें ऐसी बातें नहीं है जिनका, जिनको कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के द्वारा यूएन में कानूनी रूप से उठाना चाहिए था, है ना। ये बातें उस क्षेत्र में नहीं आती और ना ही ये बातें ऐसी बातें हैं जिनके ऊपर कि अन्य देश विचार विमर्श करें। ठीक है, भारत देख रहा है, भारत को अगर लगता है कि भाई ठीक है हम देखते हैं तो भारत जो है इन बातों को देख रहा है, लेकिन फिर भी ये जो बातें हैं ना, यह जो है अन्य देश के दायरे में नहीं आती। ये बातें निश्चित रूप से ऐसी बातें नहीं है, है ना, कि एक तरीके से लेजिटिमेट सब्जेक्ट नहीं है, कानूनन सब्जेक्ट नहीं है, वैध जो है बातें नहीं है जिनके ऊपर की यूएन में आप जो है संबोधन करो। वाइल, जबकि अब देखो वाइल से जब कोई सेंटेंस शुरू होता है ना तो इसमें क्या है, दो सेंटेंस जोड़े जाते हैं, लंबे sentence. While India can safely disregard his barbs, देखो क्या लिखा हुआ है इसमें, while India can safely disregard his barb. तो सबसे पहले शब्द का मतलब देखते हैं, ये जो बी ए आर बी है ना, इसका मतलब क्या होता है।
बाब, है ना। बाब का मतलब होता है एक ऐसा रिमार्क जो कि इंटेलिजेंट तरीके से, है ना, बहुत ही फनी रिमार्क एक तरीके का, इंटेलिजेंट रिमार्क लेकिन अनकाइंड रिमार्क, है ना, जिसमें कि आप कह सकते हो कि एक तरीके का अनफ्रेंडली रिमार्क, है ना। तो India can safely disregard, disregard का मतलब होता है कि एक तरीके से अनादर करना, है ना, उस पर ध्यान ही नहीं देना, है ना, अवहेलना करना। While India can safely, safely मतलब सुरक्षित, सुरक्षित तरीके से, डिसरिगार्ड हिज बाब्स, बाब्स का मतलब है एक तरीके के कमेंट, है ना, एक तरीके का अनफ्रेंडली कमेंट, है ना, एक तरीके का फनी कमेंट। तो भारत जो है, जबकि एक और अगर हम देखें तो भारत जो है बिल्कुल सुरक्षापूर्ण तरीके से मिस्टर इमरान खान ने जो भी कमेंट किए हैं उन कमेंटों की उपेक्षा कर सकता है, उन कमेंटों पर, उन कमेंट्स पर जो है ध्यान ही न दे भारत चाहे तो। लेकिन it must not underestimate, underestimate का मतलब होता है कम आंकना, अंडर एस्टिमेट का मतलब होता है किसी का, किसी को कम आंकना। लेकिन it must not underestimate, लेकिन भारत को पाकिस्तान के द्वारा ये जो कमेंट किए गए हैं इन कमेंट्स को कम नहीं आंकना चाहिए, है ना। उनका इरादा, देयर इंटेंट, इंटेंट का मतलब इरादा, कि भाई इमरान खान के द्वारा, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के द्वारा जो कमेंट्स किए गए हैं उन कमेंट्स के जो इरादे हैं उनको अंडर एस्टिमेट भारत को नहीं करना चाहिए। क्या इरादे हैं इन कमेंट्स के? As part of a larger strategy, कि भाई पाकिस्तान की एक बड़ी रणनीति है, है ना, उसका हिस्सा है ये कमेंट्स। टू कंसिस्टेंटली, कि भाई पाकिस्तान जो है लगातार, कंसिस्टेंटली मतलब लगातार, कंसिस्टेंटली मतलब लगातार, है ना, टू कंसिस्टेंटली हर्ल का मतलब है फेंकना, दीज अलीगेशंस, कि पाकिस्तान जो है इस तरह के जो आरोप हैं इनको भारत पर लगातार फेंकता रहा है, है ना, अगेंस्ट इंडिया, भारत के खिलाफ, इन द होप, इस आशा में, that some of it will stick, कि कुछ ना कुछ आरोप तो भारत पे जाके चिपक ही जाएंगे, कुछ ना कुछ भारत, कुछ ना कुछ आरोप तो भारत पे लग ही जाएंगे ना। तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई ठीक है, उन्होंने जो भी आरोप लगाए हैं ये आरोप जो है मतलब भारत जो है उन आरोपों पर ध्यान ही ना दे, उन आरोपों की जो है अवहेलना कर दे, उन आरोप, उन आरोपों को डिसरिगार्ड कर दे, लेकिन भारत को ये जो आरोप लगाए गए हैं इन आरोपों के पीछे के इरादे को कम नहीं आंकना चाहिए। क्या इरादे हैं इन आरोपों के पीछे के इरादे हैं कि पाकिस्तान जो है लगातार भारत पर इल्ज़ाम लगाता रहा है इस उम्मीद में कि कुछ इल्ज़ाम तो भारत पे लग ही जाएंगे।